A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दारोगा की तैयारी करने वाले उन सभी अभ्यर्थियों के लिए हम लोग ये मॉक टेस्ट लगातार उनके लिए लेकर आ रहे हैं। अभी आपको ये मॉक टेस्ट टॉप 40 MCQs के दिए जा रहे हैं। जैसे ही आपके मेंस के एग्जाम खत्म होंगे, इसके रिगार्डिंग आपको ये जो सेट है ये 100 क्वेश्चन का कर दिया जाएगा। तो 29 नवंबर तक आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि तैयारी कहीं और भी करवा रहे हैं हम लोग, और आप लोग जो जितने भी वीडियोस हम लोग दे चुके हैं, लगभग 150 से भी ज़्यादा वीडियोस आप लोगों को दे चुके हैं, उनका प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि अब समय सिर्फ प्रैक्टिस और सिर्फ प्रैक्टिस का है। जितना सेल्फ स्टडी कीजिएगा उतना ही स्कोर वहाँ पे कीजिएगा। बाकी ये सेट चलता रहेगा, आप लोग भी जो भी लोग मेंस का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ये सेट भी देख सकते हैं, क्योंकि उन लोगों को भी नया फॉर्म भरे होंगे तो जरूर देखिएगा। रोज रात को 9 बजे हमारे साथ जुड़िएगा जहाँ पे YT Education पे। ये वीडियो है दोस्तों पार्टनरशिप विथ Unacademy. तो Unacademy के बारे में भी आपको कुछ डिटेल, अ, अपडेट देने वाला हूं, जहां से आप वहां से जुड़कर भी हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं। तो वीडियो के अंत में जरूर बने रहिएगा। दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। रोज रात 9 बजे। बाकी करेंट अफेयर का वीडियो आपको अभी तक नहीं मिल रहा है तो बहुत ही जल्द उसके सारे अपडेट आपको इस महीने के भी दे दिए जाएंगे। चलिए लेकर चलते हैं उन सभी प्रश्नों पे जो कि आज के इस सेट में शुरुआत हो चुके हैं। पहला प्रश्न आ चुका है, सुमेलित कीजिए। यहाँ पे बोलिए यहाँ पे कि कौन सा सुमेलन नहीं है। जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पे बी। यहाँ पे आयकर और राज्य सरकार का यहाँ पे कोई मेल गलत है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे क्योंकि आयकर जो है वो केंद्र सरकार के तहत आता है और आयकर यानी कि इनकम टैक्स संविधान की सप्तम सूची के प्रथम सूची में उल्लेखित किया गया है इसको, और ये मद संख्या यहाँ पे 82 से 92 ए के तहत इसको रखा गया है। दोस्तों आपको बता दें कि ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में और आ भी सकता है, इसलिए इसको लिख लीजिएगा। सवाल नंबर 2, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन कानून 2019 के अनुसार अब जम्मू कश्मीर विधानसभा वाला कौन सा केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे सी तीसरा बन चुका है। आंसर कर लेंगे सी तीसरा बन चुका है। सवाल नंबर 3 पे चलते हैं, पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों Vallabhacharya. D is the right answer. Vallabhacharya is the right answer. Vallabhacharya की भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग भी कहा गया है, आप इसको नोट जरूर कर लेंगे दोस्तों। श्री वल्लभाचार्य 1479, ये आंसर नोट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। जी हाँ, बनारस में इनका जी हाँ क्या हुआ था दोस्तों, जन्म हुआ था। 1486 चैतन्य स्वामी, ये भी ध्यान रखेंगे, उनके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नदिया बंगाल में उनका हुआ था। चलिए सवाल नंबर चलते हैं 4 पे। दोस्तों शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है?
शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन करना। बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं अगर आप उत्तर ए कर रहे हैं यहाँ पे तो। हीमोग्लोबिन की मात्रा दोस्तों कम होने के चलते यहाँ पे जो क्षीणता होती है, एनीमिया कहते हैं उसको, एक रोग होता है, जी हाँ, क्षीणता हिंदी में कहते हैं उसको, रक्त क्षीणता, ठीक है। हीमोग्लोबिन जिसमें कि हीम नामक एक रंजक यानी कि डी वाई ई डाई को कहते हैं रंजक, ठीक है, तो डाई यानी कि रंजक को कहते हैं। और ये जो है इसके कारण रक्त का रंग लाल भी होता है, किसके चलते दोस्तों? हीमोग्लोबिन के चलते, ठीक है। तो यहाँ पे आप आंसर क्या कर लेंगे, A is the right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव पे दोस्तों, हिंदू विधि पर एक पुस्तक जिसका नाम है मिताक्षर, किसने लिखा है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। हिंदू विधि पर एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है मिताक्षर, दोस्तों विज्ञानेश्वर ने लिखी है, याद रखेंगे। सी जिसका उत्तर यहाँ पे कर रहे हैं वो ही उत्तर कहीं सही कर रहे हैं यहाँ पे। विघ्नेश्वर जो है दोस्तों ये कल्याणी के चालुक्य वंश के विक्रमादित्य छठे के दरबार में थे। विक्रमादित्य छठे जो थे ये अपने वंश के महानतम शासक भी हुआ करते थे, ठीक है। आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, it's a C Vijnaneshwar, answer कर लेंगे सी। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे आंसर करेंगे बीज की बुआई के समय सामान्यतः निम्नलिखित में से किस उर्वरक का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से आंसर कर लेंगे यहाँ पे। किसी भी बीज की अगर बुआई करते हैं तो सामान्यतः उसमें किस उर्वरक का हम प्रयोग करते हैं? ये क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार, तो आपके एग्जाम में इस बार भी रिपीट हो सकता है। आंसर करेंगे ए, नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं, जिसका भी उत्तर ए आ रहा है, क्योंकि जिसमें पौधे में वृद्धि और फल लगने में मदद मिलती है इस नाइट्रेट के जरिए। अच्छा, एक बात और ध्यान रखेंगे दोस्तों यहाँ पे कि पोटाश जो है दोस्तों ये पौधे की वृद्धि और मजबूती प्रदान भी करता है, तो पोटाश भी यहाँ पे है जरूरी, लेकिन नाइट्रेट के चलते क्या होता है, इसकी बीज की बुआई के समय इसका उपयोग हम लोग करते हैं। ओके, सवाल नंबर चलते हैं सेवन पे। वॉशिंग सोडा जो होता है दोस्तों, ये सोडा जो है धोने का सोडा होता है, ठीक है, ये क्या होता है? आप लोग यहाँ पे वॉशिंग सोडा जो है इसको हम लोग क्या कहते हैं, सोडियम कार्बोनेट कहते हैं, कहते हैं ना सोडियम कार्बोनेट, N A two C O three, आप लोग को याद होगा, ध्यान होगा। अच्छा, इसके उपयोग में ग्लास निर्माण में एक कागज का उद्योग भी, जी हाँ ठीक है, कागज उद्योग में भी होता है इसका उपयोग, ठीक है। आंसर क्या कर लेंगे, B is the right answer, ठीक है ना। सवाल नंबर एट पे आते हैं, कनिष्क ने किसको प्रोत्साहन दिया था? कनिष्क ने किसको प्रोत्साहन दिया था? आंसर कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कनिष्क ने महायान बौद्ध धर्म को प्रोत्साहन दिया था, किसको दिया था? जी हाँ, बौद्ध धर्म को। आंसर ए कर लेंगे यहाँ पे हम। अच्छा, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन, जी हाँ दोस्तों, किस ईस्वी की प्रथम शताब्दी में ही किया गया था? कश्मीर के कुंडलवन में। ये आपको मैं बहुत पहले बता चुका हूँ, लेकिन ध्यान में रखिएगा आप लोगों में बार बार, क्योंकि ये नई परीक्षा की नई शुरुआत है ना, तो हर चीज़ मैं आपको फिर से बताऊंगा जो कि आपके परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। सवाल नंबर नौ पे आइए दोस्तों, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्नलिखित में से संबंधित है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन अवक्षय से संबंधित है। याद रखेंगे, ये बहुत बार पूछा गया प्रश्न है और आरआरबी में तो ये खासकर बहुत बार, और चूंकि जितने भी प्री लेवल के एग्जाम होते हैं ना, Prelims के जितने भी एग्जाम होते हैं, ये सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट होते ही होते हैं, चाहे वो कितनी बार भी पूछा जा सके। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दोस्तों 1987, ध्यान रखेंगे यहाँ पे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। चलिए तो सवाल नंबर नौ पे आप लोगों ने उत्तर किया यहाँ पे ओजोन अवक्षय इज द राइट आंसर. सवाल नंबर दस पे चलते हैं दोस्तों, भारत में थोक कीमत सूची एक असुविधा कौन सी है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों। भारत में थोक कीमत सूची यानी कि होलसेल प्राइस जिसको कहते हैं हम लोग, जिसकी एक असुविधा सेवा विभाग के लिए पर्याप्त नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आंसर क्या कर लेंगे? A is the right answer. जी हाँ दोस्तों, पर्याप्त नहीं है होगा यहाँ पर। सवाल नंबर दस पे चलते हैं, नीली क्रांति किससे संबंधित है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, मत्स्य उत्पादन, आप लोगों को पता है इसके बारे में। मत्स्य उत्पादन जो है सबसे पहले चाइना में, सबसे पहले चाइना में इसका विकास हुआ और नीली क्रांति का दोस्तों यहाँ पे मत्स्य उद्योग से संबंधित है। आंसर क्या कर लेंगे? डी कर लेंगे। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे पहले कहाँ, लेकिन भारत में अगर पूछे तो सबसे ज़्यादा मछली कहाँ पकड़ी जाती है? तो वेस्ट बंगाल में, ये भी आप ध्यान रखेंगे, वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल। सवाल नंबर बारह पे चलते हैं। हाल ही में कौन सी फिल्म सौ सर्वश्रेष्ठ फिल्मों की द गार्जियन सूची में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय फिल्म बन चुकी है? एग्जैक्टली आंसर करेंगे B, Andhadhun is the right answer. Andhadhun film जो है द गार्जियन की सूची में सौ सर्वश्रेष्ठ फिल्मों की जगह पाने वाली फिल्म अंधाधुन बन गई है। अब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इस फिल्म के एक्टर यानी कि हीरो कौन है। सवाल नंबर तेरह पे चलते हैं दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने किस मुकदमे में यह बनाया है कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है? जी हाँ, ये बनाए रखा है दोस्तों, आंसर करेंगे बेरूबारी। जी हाँ दोस्तों, बेरूबारी मुकदमा। दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय ने बेरूबारी मुकदमे में यह बनाए रखा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है और सुप्रीम कोर्ट ने बेरूबारी बनाम मद्रास सरकार का मामला सन 1960 में इसका निर्णय भी दिया था। आंसर ए कर लेंगे। सवाल नंबर 14 पे चलते हैं और आंसर यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करते रहिएगा। दोस्तों आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करें कि हाल ही में एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व रॉबर्ट मुगाबे का निधन हुआ है, वह किस देश से, वो किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? जल्दी से आंसर कर लीजिएगा दोस्तों।
बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, इट्स ए जिम्बाब्वे से वो संबंधित है और ये सन 1980 से लेकर सत्तासी, जी हाँ 1980 से लेकर 87 तक के ये कार्यकाल में थे और ये राष्ट्रपति बने हुए थे। सवाल नंबर चलते हैं 15 की तरफ। दोस्तों हाल ही में किसने त्रिपुरा में 18वें राज्यपाल के रूप में पदभार संभाला है? बिल्कुल आंसर अगर आप कर रहे हैं यहाँ पे दोस्तों Ramesh Bais is the right answer. Tripura में रमेश बैस ने 18वें राज्यपाल के रूप में यहाँ पदभार संभाल रखा था। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सवाल नंबर 16 पे, भारत में किस किस्म की कॉफी का उत्पादन किया जाता है? बिल्कुल यहाँ पे आंसर कर लेंगे दोस्तों, Arabica is the right answer. Bharat में अरेबिका किस्म की कॉफी का उत्पादन करते हैं। दोस्तों सुल्तान किस्म भी की एक कॉफी होती है जिसका नाम सुल्तान है। सुल्तान किस्म की कॉफी जो है दोस्तों टर्की में पाई जाती है, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। सबसे फेमस है, सुल्तान नाम था इसलिए मैंने आपको बता दिया कि फिल्म से आप इसका ध्यान रखेंगे और ये सवाल सवाल एग्जाम में पूछा भी जा सके तो इस चीज़ का भी ध्यान जरूर रखेंगे। सवाल नंबर सत्रह पे चलते हैं, आंसर फटाफट करेंगे यहाँ पे आप लोग। वह गैस जो कि नोबेल गैस कहलाती है, जल्दी से आंसर कर लीजिएगा। बिल्कुल इन चार ऑप्शन में अगर हम चर्चा करें दोस्तों यहाँ पे तो ए यानी कि आंसर हीलियम हो जाएगा जो कि एक नोबेल गैस कहलाती है। आपको बता दें कि आवर्त सारणी में शून्य वर्ग में छह तत्व हैं। जी हाँ, ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों का। आवर्त सारणी में शून्य वर्ग में छह तत्व हैं जिनमें से निष्क्रिय गैस नोबेल गैस कहलाते हैं, जिनमें कि helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन है। तो ये आप ध्यान रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे, यहाँ पे ए कर लेंगे। सवाल नंबर 18 पे चलते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? एग्जैक्टली आंसर करेंगे दोस्तों, it's a C sulphur. Sulphur तत्व जो है वो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। सल्फर जो है दोस्तों एस फॉर सल्फर यानी कि इसको संकेत किया जाता है और इसकी खोज जो है प्रागैतिहासिक काल में ही कर दी गई थी। अच्छा, आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, ये लिख लीजिएगा, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, हमेशा पूछा है इसलिए मैंने आपको फिर से बता दिया। पिछली बार भी बताया था जो बिहार दरोगा की Prelims की तैयारी छात्र हमारे साथ कर रहे थे। और यहाँ पे सवाल नंबर 19 पे चलते हैं। सूक्ष्म जीवाणुओं में से प्राप्त वे तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, वे कौन से तत्व हैं? जी हाँ, प्रतिजैविक is the right answer. Note कर सकते हैं दोस्तों यहाँ से B is the right answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक्स कहते हैं इसको, जहाँ जहाँ से संक्रामक बीमारियों के उपचार के लिए दवाइयाँ इसका प्रयोग किया जाता है। अच्छा, सन 1928 में अगर हम चर्चा कर लें, 1928 में, है ना, तो 1928 में सर्वप्रथम अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन नामक एक एंटीबायोटिक की खोज की थी। ये आप लोग लिख लीजिएगा, प्रतिजैविक एंटीबायोटिक जो है ये आपको पूछा जा सकता है इसके बारे में, तो मैंने आपको बता दिया, इसको ध्यान में जरूर रखेंगे। अच्छा देखिए, कुछ सवाल जिसके मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देता जा रहा हूँ, ये आप लोग नोट अगर कर सकते हैं तो नोट कीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में सवाल पे सवाल जोड़कर मैं अगर पूछूं तो यहाँ पे 40 सवाल ही नहीं, आपको 40 के बदले 80 सवाल मिल जाते हैं, और जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं। आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे। सर्विस स्टेशनों पर मोटर कारों की जाने वाली प्रदूषण जांच द्वारा निम्नांकित में से किसकी जांच एवं अनुमान किया जाता है? बिल्कुल, अगर आप यहाँ पे उत्तर कर रहे हैं दोस्तों सीसा और कार्बन कणों का, तो नोट कर लीजिएगा, आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। सर्विस स्टेशनों पर मोटर कारों की की जाने वाली प्रदूषण जांच द्वारा सीसा और कार्बन की कण की जांच अनुमानित की जाती है। ओके, आंसर हम ए कर लेंगे। सवाल नंबर 21 पे चलते हैं, आंसर करेंगे जल्दी से। निम्नलिखित में से किसने ढोल की तेज आवाज के साथ एक महिला का अपने पति की चिता के साथ स्वतः ही को जला देने का दृश्य भयानक चित्रण किया है? बिल्कुल, अगर आप इन सुल्तानों की चर्चा करें दोस्तों तो इब्न तूता, आंसर ए कर लेंगे यहाँ पे। इब्न तूता ने रेहला नामक कृति लिखी है। इन्होंने बताया है कि ढोल की तेज आवाज के साथ साथ एक महिला का अपने पति की चिता के साथ स्वतः को जला लेने की दृश्य को भयानक चित्रण किया था, यानी कि चित्रण, यानी कि यहाँ पे पिक्चर उनका बनाया गया था। ठीक है, आंसर क्या कर लेंगे? Ibn Battuta, A is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 22 की तरफ। दोस्तों औरंगजेब ने ज्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया, कारण क्या था इसका? बिल्कुल, औरंगजेब ने ज्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया क्योंकि उसे उसके शासन काल में निरंतर युद्ध करने पड़े थे। जी हाँ, औरंगजेब ने दिल्ली का मोती मस्जिद, लाहौर का बादशाही मस्जिद तथा बीबी का मकबरा बनवाया है। औरंगजेब ने सोलह सौ अंठावन सत्रह सौ पाँच ईस्वी तक, जी हाँ, ये समय काल रहा उनका, ये लिख लीजिएगा आप लोग जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ। इनका जन्म 3 नवंबर 1618 ईस्वी को हुआ था और औरंगजेब के काल में सतनामी विद्रोह भी हुआ था दोस्तों। आंसर क्या कर लेंगे? इट्स अ, जी हाँ दोस्तों, it's a D is the right answer. Note कर लेंगे, आंसर डी हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं 23 की तरफ। चलिए फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों। यहाँ पे शाहजहां का मकबरा कहाँ स्थित है? 23 का आंसर कर लेंगे दोस्तों, इट्स अ ए। जी हाँ, शाहजहां का मकबरा है स्थित दोस्तों ए, जी हाँ, आगरा में। आगरा उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ होती है और लखनऊ से जुड़ेगा सवाल आपका अगर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम तो योगी आदित्यनाथ है। और योगी आदित्यनाथ के साथ अगर पूछेगा कि यहाँ के गवर्नर कौन है तो ध्यान रखेंगे यहाँ की गवर्नर कौन है तो आनंदीबेन पटेल हैं, जो कि तत्कालीन अभी मध्य प्रदेश की भी ये गवर्नर बन चुकी हैं। सवाल नंबर चलते हैं 24 पे।
दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का सबसे बड़ा रिफाइनरी कहाँ स्थित है? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का सबसे बड़ा रिफाइनरी हल्दिया में है। हल्दिया कहाँ है दोस्तों? तो कोलकाता यानी कि वेस्ट बंगाल में है। ये आप ध्यान रखेंगे दोस्तों, हल्दिया वेस्ट बंगाल में है। ये एक तेल शोधक कारखाना है पश्चिम बंगाल का। और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का स्थापना दोस्तों दोस्तों 1964 में हुआ था। ये आप लिख सकते हैं यहाँ से। अच्छा, ये ये जो है आईओसी का मुख्यालय अगर पूछ देना तो न्यू दिल्ली है, ये आप लिख लीजिएगा इसको भी साथ में, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं 25 पे। दोस्तों, I do what I do, I do what I do भारतीय रिजर्व बैंक के किस पूर्व गवर्नर के रचित एक पुस्तक है? तो देखिए स्टैटिक जीके से भी सवाल रहता है एग्जाम में, तो चीज़ों को जो पढ़ना है ना आप लोगों को, उसको आप लोग स्ट्रेटजी बना के पढ़िए। जो चीज़ें आपको स्टैटिक जीके है उसको अलग लिखिए, पुस्तक, नदियाँ, पर्वत, जितने भी चीज़ें हैं एक स्टैटिक कॉपी बनाइए, उसमें लिखिए। जो जीके है हिस्ट्री से रिलेटेड उसका एक नोट्स अलग बनाइए, ज्योग्राफी का नोट्स अलग बनाइए, पॉलिटी का अलग बनाइए। ये छोटे छोटे एकदम पतले पतले बुक, और हर एक चैप्टर का बनना चाहिए, जहाँ से सबसे महत्वपूर्ण सवाल रहे उसको लिख लीजिए। और ये मैं सिर्फ अपने क्यूज़ की बात नहीं कर रहा हूँ, जहाँ भी आप जिसकी भी क्यूज़ अटेंड करते हैं वहाँ से ये आप एक्सेप्ट कीजिए। देखिए एक महीने के अंदर आपके जब नोट्स बनकर तैयार होने शुरू हो जाएंगे ना, एक महीना लगेगा इन सबको बनाने में, तो वो आपके काम कितना आएगा आपको समझ में आएगा जब आप रिवीजन के समय उस कॉपी को उठाएंगे तो। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। तो 25 का यहाँ पे आंसर कर लेंगे सी, रघुराम राजन। जी हाँ दोस्तों, I do what I do इन्होंने ही लिखी है, इनकी रचित एक पुस्तक है। ये पूर्व गवर्नर रह चुके हैं आरबीआई के। अच्छा, आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है, ये लिख लीजिएगा आप लोग। और अभी जो फिलहाल इसके गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास हैं। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं 26 पे। दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी जांच पितृत्व को सुनिश्चित करती है? कौन सी जांच? जल्दी से आंसर। देखिए डीएनए जो है, डीएनए के जरिए आपको पता लगता है कि आप किसके पुत्र हैं। फिंगरप्रिंट की जांच पितृत्व की भी सुनिश्चित करती है। ठीक है, डीएनए फिंगरप्रिंट आंसर यहाँ पे कर सकते हैं, C is the right answer. Okay, अच्छा डीएनए का जो खोज है वो किसने किया था, ये सवाल पूछा गया है परीक्षा में, बिहार दरोगा में ही पूछा गया है और मेंस में पूछा गया ये सवाल। तो डीएनए फिंगरप्रिंट्स का खोज किसने किया था? तो एलेक्स जेफरी ने किया था, लिख लीजिएगा, एलेक्स जेफरी ने किया था। ओके, सवाल नंबर 27 पे चलते हैं दोस्तों। किसके साथ मिलकर नीति आयोग ने महिला उद्यमियों को बढ़ावा देने की भागीदारी की थी? 27 नंबर क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा दोस्तों, जल्दी से आंसर हम डी कर लेंगे। व्हाट्सअप नाम तो सुना ही होगा, यूज भी डेली आप लोग दिनचर्या में करते होंगे। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं व्हाट्सअप पे तो मैंने अबाउट वाले सेक्शन में लिंक दे रखा है, आप लोग वहां पे भी जाके जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं 28 पे। निम्नलिखित में से कौन सा नाम पांडुपुत्र अर्जुन से संदर्भित है?
एग्जैक्टली आंसर करेंगे Janardan is the right answer, A is the correct answer. Janardan जो है दोस्तों अर्जुन द्वारा कृष्ण को कहा गया था और कुरुक्षेत्र में श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया था कि वह गीता कहलाए। जो भी उपदेश दिए गए थे कृष्ण के जरिए वो आगे चल के महाश्री भगवत गीता कहलाया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा पुराणों में इसी श्रीमद् भगवत गीता सबसे महत्वपूर्ण है हमारे हिंदू धर्म में, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। सवाल नंबर उनतीस पे चलते हैं। भारत में समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का उपयोग निम्न में से चुनाव में होता है, किस चुनाव में होता है? बिल्कुल उपरोक्त सभी कर लीजिएगा आंसर यहाँ पे। जी हाँ दोस्तों, आंसर भारत में समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का उपयोग राज्यसभा के सदस्यों, राज्यों के विधान परिषद के सदस्यों, उपराष्ट्रपति के चुनाव को भी लेकर यहाँ पे होता है। तो आंसर हम यहाँ पे डी कर लेंगे। एग्जैक्टली आंसर उत्तर सही कर रहे हैं। सवाल नंबर तीस पे चलते हैं। उस संघ राज्य क्षेत्र का नाम बताइए जहां पर निर्वाचित विधानसभा और मंत्रिपरिषद है। एग्जैक्टली आंसर हम डी कर लेंगे, Pondicherry is the right answer. दोस्तों संघ राज्य क्षेत्र पुडुचेरी जहां निर्वाचित विधानसभा और मंत्रिपरिषद भी है। दिल्ली और पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश विधानसभा और मंत्रिपरिषद की गठन भी किया जा सकता है। दिल्ली भी नाम याद रखिएगा पुडुचेरी के साथ साथ, ठीक है ना। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों इकतीस पे। कनिष्क का दरबारी चिकित्सक कौन था? देखिए डॉक्टर थे उस समय के, जिनका नाम था ए चरक। क्या नाम था? ए चरक। चनर चरक जो थे वो कनिष्क काल के थे और ये आयुर्वेद का विद्वान था। चरक संहिता इनकी रचनाकार थी, ये कल भी मैंने बताया था आपको टेस्ट में। सवाल नंबर चलते हैं बत्तीस पे, आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे। हाल ही में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बेंगलुरु में स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान का सफल उड़ान किया है। एक्चुअली ये बेंगलुरु लिखा गया है, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, तो उसका नाम है दोस्तों इट्स अ सी तेजस। क्या है नाम इसका? तेजस, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों थर्टी थ्री पे। भारत पर कुल विदेशी ऋण में सर्वाधिक भाग निम्नलिखित में से किसका है? भारत पर कुल विदेशी ऋणों में सर्वाधिक भाग वाणिज्यिक उधार का है। आंसर सी कर लेंगे, C is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं चौंतीस पे। आईने अकबरी किस प्रकार की सूचनाएं हैं इसमें? देखिए आईने अकबरी के बारे में बता दूं कि ये सूफी शेख मुबारक के पुत्र थे। आईने अकबरी के जो और अकबरनामा की रचना अबुल फजल ने की थी और अबुल फजल सूफी शेख मुबारक के पुत्र थे। इनका जन्म 1550 ईस्वी में हुआ था। तो आंसर यहाँ पे ए कर लेंगे। अकबर के शासन प्रणाली का ऊपर प्रकाश भी डालता है ये आईने अकबरी। ओके, ये ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 35 पर चलते हैं दोस्तों। हिमालय पर्वत श्रेणी का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा क्या होता है?
एग्जैक्टली आंसर कर लेंगे सी, करो काराकोरम दर्रा। ये इसके बारे में बता चुका हूँ, हिमालय पर्वत श्रेणी का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है ये दर्रा, काराकोरम दर्रा। काराकोरम दर्रा जो है जम्मू कश्मीर में है और हिमालय की सबसे दक्षिण मध्य एशियाई स्थित हिमालय काराकोरम हिंदू कुश भी कहलाता है। तो आपको ध्यान रखना होगा 8848, ठीक है, मीटर की ऊंचाई है इसकी। सवाल नंबर चलते हैं 36 पे। दोस्तों, राष्ट्रीय स्वच्छ कोयला अनुसंधान विकास केंद्र किस शहर में लॉन्च किया गया? बिल्कुल आंसर करेंगे ए, बेंगलुरु। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटका की राजधानी है बेंगलुरु और राष्ट्रीय स्वच्छ कोयला अनुसंधान का विकास केंद्र जो है लॉन्च किया गया बेंगलुरु में। A is the right answer. सवाल नंबर सैंतीस पे चलते हैं। फलों की अध्ययन को क्या कहते हैं? फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। एग्जैक्टली आंसर जिनका आ रहा है pomology is the right answer. अच्छा, हॉर्टिकल्चर तो फल फूल और साग सब्जी उगाने वाले बाग तथा पुष्प उत्पादन के अध्ययन को कहते हैं। आंसर यहाँ भी ध्यान रखेंगे, हॉर्टिकल्चर और होमी पोमो पोमिकल्चर पोमोलॉजी में आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे। सवाल नंबर चलते हैं। अच्छा, हॉरोलॉजी, हॉरोलॉजी ध्यान रखिएगा, इस समय ये इस यह समय मापने का विज्ञान है, यानी कि एक अध्ययन है होरोलॉजी। सवाल नंबर 38 पे चलते हैं दोस्तों। अर्थ ओवरशूट डे 2019 में किस तिथि को मनाया गया? अर्थ ओवरशूट डे मनाया गया दोस्तों 29 जुलाई को। आंसर ए कर लीजिएगा यहाँ पर। और 1 अगस्त को मनाया गया था दोस्तों नेशनल गर्लफ्रेंड डे। ये लिख लीजिएगा, ये सवाल पूछा जा सकता है परीक्षा में, पर मैंने बता दिया यहाँ पे, हो सकता है कि पूछा जाए। 1 अगस्त को नेशनल गर्लफ्रेंड डे, ठीक है, सेलिब्रेट किया गया था 2019 में ही सबसे पहले। सवाल नंबर चलते हैं उनचालीस पे। दोस्तों, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? एग्जैक्टली आंसर ए कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पर। जी हाँ दोस्तों, इट्स ए यानी कि स्विट्जरलैंड। जी हाँ दोस्तों, 2019 में पहले स्थान पर रहा। और भारत का स्थान अगर पूछ लेना तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा बावनवा था, लिख लीजिए अगर आप लोग लिखना चाहते हैं तो। 2019 में ग्लोबल इंडेक्स में भारत का स्थान 52 पे था। सवाल नंबर 40 जो कि आज का आखिरी प्रश्न है, लेकिन आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। Unacademy से जुड़े कुछ तथ्य आप तक साझा कर रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। पहाड़ के ऊंचाई से बर्फ पिघलने के स्थान को क्या कहते हैं? एग्जैक्टली ग्लेशियर कहते हैं। बी उत्तर कर लेंगे यहाँ पे। जी हाँ, जिनका उत्तर बी आ रहा है सही उत्तर कर रहे हैं। तो दोस्तों ये सारे प्रश्न जो कि हमने आप तक साझा किए हैं, इन 40 प्रश्नों में से आपने कितने उत्तर सही किए और कितने गलत किए, ये भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। वीडियो कैसा लगता है आप हमें ज़रूर बताएं और वीडियो कैसा लगता है एक लाइक करके और शेयर करके ज़रूर बताएंगे। दोस्तों अगर आप हमारे साथ Unacademy पे जुड़ना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ पर।
जी हाँ दोस्तों, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं बीपीएससी Prelims और मेंस के लिए तो 24 नवंबर से एक नया बैच शुरू हो रहा है जो कि 10 जुलाई 2021 तक ये बैच चलेगा, जहां पे आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर एजुकेट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप इनके साथ जुड़िए। इनके अलग-अलग सब्जेक्ट कैटेगराइज किए गए हैं, इन सभी कैटेगरी में आपको ये एजुकेट करेंगे। यहाँ पे आपको इनकी जो पीडीएफ चाहिए वो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। ये आपको essay writing, answer sheet writing के प्रैक्टिस करने को भी बताएंगे मेंस लेवल का। ज्वाइन करने के लिए इस इन सभी बैच को आप लोग बीपीएससी के लिए Unacademy का learning app डाउनलोड कीजिए अपने मोबाइल में, और 24 नवंबर से पहले दोस्तों आप Enroll जरूर कर लीजिएगा और 24 नवंबर के बाद ये सारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। Enroll करने के बाद आपको Prelims मेंस की तैयारी में आपको सपोर्ट मिलेगा, प्रश्नोत्तर का अभ्यास मिलेगा, यानी कि जितने भी प्रैक्टिस सेट होंगे वो आपको कराए जाएंगे, टॉप विशेषज्ञों के लाइव कोर्सेज होंगे, रिवीजन की योजनाएं बताई जाएंगी आपको कि कैसे तैयारी की जाती है और कैसे रिवीजन की जाती है। ये 10 महीने का कोर्स है, कंप्लीट हिंदी भाषा में आपकी तैयारी की जाएगी। डाउट क्लास भी आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही दिया जाएगा। इसके अलावा पीडीएफ नोट्स भी दिए जाएंगे, प्रोवाइड किए जाएंगे Unacademy के जरिए इनके एप्लीकेशन से इन सभी एजुकेटर के। तो जल्दी से Enroll करें, ये लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखे हैं, आप लोग वहां पे जाके क्लिक करके इसको ज़रूर से, जी हाँ, क्या कर लें तो Enroll कर लें। और हाँ, अगर आप लोग आ, हमारे साथ जुड़े हुए हैं और इन सभी Subscription लेना चाहते हैं इन सभी कोर्सेज़ के लिए, तो एक रेफरल कोड मैं आपको बता रहा हूँ, jeet underscore E D U zero nine. अगर आप इसका उपयोग करेंगे तो आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का वहाँ पे डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। तो आप जल्द से जल्द जाके ज्वाइन करें और ये Subscription भी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।